कि एक्स्ट्रा डिजल फोल करते हैं टेंक उसके बाद मालेज निकालेंगे और हमारा एक्स्ट्रा आया अभी 21 लीटर और फूल हो गया हुआ है तो चलते हैं फैनली आज हम फिर एक्स्ट्रा गिरिन डिजल डालेंगे और एक्स्ट्रा गिरिन डिजल डालके हम देखते हैं कि क्या हमारा मालेज निकल के आता है और इसके बाद हम mileage निकालेंगे तो हमारा रोज का running same running रहता है 173, 174 km रहता है और कल हमने diesel डाला था इदर 2000 का यसी पॉम से डाला था तो आज हम देखते हैं कि हमारा कितना आता है और क्या आता है तो चलिए हम डालेंगे आज खुद ही diesel tank फूल करेंगे और हम खुद से ही nozzle करेंगे उनका और क्या है कि तोरह बहुत अगर गिर भी जाए तो कोई मुश्किल नहीं है कि हमें पूरा ही देखना है और बरिया से देखना है आपको भी पता चले कि हां एक्स्ट्राइब और नॉर्मल में क्या मालेज का डिफरेंट निकल के आता है तो चलिए आज हम ट्रा ग्रीन और एक्स्ट्राइब हमने पहले ही फोल कर रखा था इस गारी में हम एक्स्ट्राइब लेंगे तो उसका मालेज क्या आएगा क्योंकि हमारा जो है 173 का पर डेर रणिंग है और इस रणिंग के कोडिंग हम अभी जो भी लेंगे वह मालेज निकल के आएगा कि पूर हाँ जो होगी न हो वगान जान लोत अपना है अट से फटाल इस दर मिंटर पे दिखा है दो और यह आया है 841 और हमारा टेंक हो गया फूल हम टेंक को बन करते हैं एक्सेट्रा ग्रीन डिजल लिया है और एक्सेट्रा ग्रीन का डिजल हमारे पास यह आया है यह सबस्क्राइए नव लिटर हमारा है अचाहाँ जहाओ और म Stern depths पूराना काफी बढ्द्रा और यह चार सल पूराना कामered है और इस नौर्मल डिजल नॉर्मल डीजल का गहरह है नोर्म डीजल का है 989 और इसकाह Ninety three नॉर्मल डीजल का एक से यच्ट्रा पर लेटर और इसकाहन 27 तो आपका चार रुपे घ्रिंड है atau तो चार रुपे में आपको मिल रहा है दो किलोमेटर एक्स्ट्राय तो मुझे तो एक्स्ट्रा ग्रेन डालने से भाया है तो नेक्स टायम से मैं एक्स्ट्राग डालूंगा आप ज़रूर कमेंड में बताओ और मेरा भी फाइनली मालेज निकल क्या एह नाइंटीन का तो हम ऐसके बाद जो भी एक्रीन लाना वेटर संजहेंगे और आप भी देख्व आपको क्या डालना चाहिए तो तो पानली अज का मड़ेश के लिए हो गया हुआ है 19 का मैलेज है और एक्स्ट्रा ग्रीन हमने डालना तो एक्स्ट्रा Nee